हेलो गाइज, वेलकम तू ऑनलाइन लाइन प्लाटफोर्म वाविजन इस्टूटूट इस पावन वर्मा और जैसा कि हमारा अरारभी का सेशन चल रहा है राइट आप लोग देख रहे हैं जो भी जितनी भी लोग देख रहे हैं कि कुछ लोग प्राक्टिस कर रहे हैं दस-दस कुछन करके एटलिस्ट और अरभी के पैटन पर जैसे सवाल पुछे जाएंगे वैसे वैसे लेवल की कुछिंस ले रहा हूं और धिरे-धिरे ये लेवल मैं अच्छा करता जाओंगा यह आपको बस थोड़ा सा पेशिंस बना हुआ जलदी यलदी क्योंकि ज़्दा लेनदी विडियो बढने पर TVs के बहुत सारे लोग सीजन इंडिया करके अगर आप सर्च करेंगे तो यूल गेट टेलिग्राम चैनल तो वो चैनल लगबग 7-800 है तो उस चैनल को जॉइन कीजिए और वहां पर आपको डेली की प्डियआ फाइल मिल जाया करेगी ठेक है तो यह टेलिग्राम चैनल हो गया उसके बाद वैसे तो अगर वीडियो के डिस्क्रिप्चन पे आपको देखेंगे तो डिस्क्रिप्चन में आपको लिंक हacaksın लेन लेंक रहता है पहला लिंक गर सकते हैं वहां से आप ब 나उर कर सकते हैं वहां से आप video file को डाउनलोड कर तैले करने की कोसिज करें और रफ धर परने के बाद अगर नहीं होती है तो आप video को follow कर सकते और video को description में ही हर question का time strength होता है माल लेजिए कि आपको question number 4 में अगर doubt है या आप question number 4 नहीं बना तो वहाँ पर question number 4 time strength दिया हुआ है तो वहाँ पर आप उसको directly click करेंगे तो question number 4 पर बहुत जाएंगे ठीक है तो इस तरीके से आप हमारे साथ connect होई है और daily practice कीजिए मैं मैं अच्छे से ये कह सकता हूँ कि अगर आपने syllabus पढ़ा हुआ है तो अच्छा revision हो जाएगा ये 10-10 question करके अच्छे से पूरा syllabus को अगर पढ़ा हुआ है मतलब हर एक chapter को अगर आपने पढ़ा है अगर आपका syllabus complete नहीं हुआ है तो जो जो chapter आपने पढ़ा हुआ है उस-उस question को आप अगर करेंगे तो आपको अलग-अलग भरेडिस देखने को मिलेगी ठेक है और ये हमारा instagram handle अवीजिन इंस्टोट्यूट राइट अट दे रेट अवीजिन अंडर्सकोर इंस्टोट्यूट तो आप इस-इस्टाग्राम handle को भी follow करें ताकि आपको कोई भी changes हो, कोई भी update हो आपको इस्टाग्राम के थुरूँ मिल जाया करेगा तो चलिए section को start करते हैं पहला question आपके सामने है question हमने आपको already दिया हुआ है question को पढ़ेंगे और solve करने की कोसिस करेंगे, directly करने की कोसिस करेंगे यह क्या हो रहा है और क्या करना है ठीक है, तो ठीक है, चलिए कह रहा है कि MRP of a article is 60% above the manufacturing MRP of a article is 60% above the manufacturing cost the article is sold through a retailer question को समझे, question बड़ा अच्छा question है, कि एक article है उसको 60% above the MRP रखा गया था, जाने कि cost price अगर मैं by default कहता हूँ कि 100 है, तो उसकी MRP कितनी रखी गई थी, तो आप कहाएगे सर MRP जो उसकी रखी गई थी, 60% above जाने कि 160 रखा गया था, ठीक है तो आर्टिकल को बचा गया है, आर्टिकल is sold through a retailer who earns profit who earns 19% profit on his purchase price मतलब, रिटेलर ने 19% profit किया खरिदने के समय पे, what is the approximate profit percentage for the manufacturer who sells his article to the retailer the retailer gives 15% discount on MRP ओके, ओके, मतलब देखो क्या है, सवाल का मतलब क्या है, कि एक article था, उसको 60% above मैं बेचा गया, ठेक है, खरिते वक्त, क्या हुआ, देखो, एक तो manufacturer है, manufacturer ने retailer को बेचा, और retailer ने customer को बेचा, ऐसा है ये, customer की बात नहीं लिखी के ये, बट कह रहा है कि, article 60% above है, article is sold through, यही वाली बात कह रही है, कि article is sold through a retailer, retailer retailer ने बेचा है, retailer के through sold हुआ है, वो article, manufacture किसी ने किया, retailer ने लिया, retailer ने customer को बेच दिया, इस तरीकी का हो रहे है, तो कह रहे हैं कि, who earns 19% profit on his purchase price, 19% की profit होती है, purchase price पे, मतलब retailer ने जितने में खरीदा, retailer का जो cost price था, उस पे वो 19% की profit करता है, ठीक है, retailer ने 19% की profit, देखो, simple सा सवाल है, बस statement को समझना है, statement को समझना है, retailer ने जब बेचा, तो 19% अपने purchasing price पे profit करता है, ठीक है, what is the approximate profit percentage for the manufacturer who sells his article to the retailer, retailer gives 15% discount, यानि कि, retailer ने जब इसको बेचा, customer को बेचा, customer को तो price, MRP बताया जाएगा 160 का, है ना, तो उसको discount देता है, कितने का discount दे रहा है, तो 15% का discount देता है, यहाँ पे, 15% MRP क्या है उसका, 160 160 पे 15% का discount दे रहा हूं, चलो करते हैं, 15% का discount दोंगा, तो 10% हो जाएगा 16, 10% हो जाएगा 16 और 5% हो जाएगा 8 16 प्लस 8 मतलब 24 का discount तो कितने में बेचेगा तो बेचेगा selling price यहां लिक रहा हूँ directly तो बेचेगा कितने में तो 24 कम करेंगे तो 136 में बेचेगा and 136 में जब बेच रहा था तो उसे 19% की profit हो रही थी, retailer की बात हो रही है यहां तक retailer और customer की बात हो रही है तो 136 में जब बेच रहा है तो 19% की profit हो रहा है तो मुझे पूछ रहा है कि जब manufacturer ने retailer को बेचा जब manufacturer ने retailer को बेचा तो कितना profit कमाया था यह पूछ रहा है manufacturer ने जब retailer को बेचा था तो कितना profit हो था यहां की profit बतानी है यहां की profit कितनी है यह बतानी है यहां पे तो आपको पता चल गया कि retailer ने कितना profit किया है retailer ने 19% profit किया है इसका मतलब यह जो दिया वायर यह 119% के बराबर है मतलब इसने खरीदा कितने में तो इसका cost price निगाली पड़ीगी खरीदा कितने हैं तो हम कियाते हैं कि चलो इसकी जो जो अनिक् leτο कि प्रॉफिट है उसको हम माल लेते हैं एक्स रुपी, तो खरीदा कितने हैं हनदीट प्लस एक्स रुपी में करीदा था और Data प्लस एक्स रुपी में खंड़िगा था 13% involved है इसके पास जब ये समान था 100 का था इसने एक्स रुपीज की प्रॉफिट करी और इसने इतने में बेच दिया यानि कि इसका कॉस्ट प्लस एक्स और इसने प्रॉफिट कितना किया 19% और कॉस्ट था 160 का तो डिसकाउंट दे रहा हूं 15% का यानि कि 136 में बेच रहा हू तो 100 प्लस एक्स जो प्रॉफिट हो रही है वही value पता करना है मंतलो 100 पे जितना भी एक्स्टर आएगा वही percentage हो जाएगा तो मेरे equation क्या बनेगा मेरे equation क्या बनेगा तो मैं कैता हूँ कि चलो इसको एक कर दें copy कर लेते hints एहां मैं यहाँ पर equation लिख रहा हूं मुझे पता चला बात को समझो मैंने ये बात को रखा है ठीक है आपको समझा रहा हूँ देखो बहुत सारी लोगों को डाउट है ये कोश्चिन में ये हमने समझाया मैं यहाँ पर क्या कर रहा हूँ मैं इस बात को फिर से समझा रहा हूँ आपको कि manufacturer ने जब बनाया 100 रुपया का लगा manufacturer ने तो उसने कुछ profit किया उसने क्या किया profit किया तो profit कितना किया मैं कहता हूँ कि X rupees का profit किया या फिर X percent का profit किया कि यहां पर रिडेलर में उसको खरीदा कितने में खरीदा तो X plus 100 में खरीदा तो हम कह रहें कि X plus hundred में खरीदा तो यह उसकी क्या हो जाएगी यह उसकी हो जाएगी cost price यह profit हो गया manufacturer का यह cost price हो गया retailer का retailer अब क्या कह रहा है कि retailer earns who earns 19% profit ठेक है on his purchase price तो इसने 19% का profit करेगा तो जब बेचेगा जब बेचेगा selling price जब होगी तो वो होगी 119% of this one 119% of what 100 plus X यही बात मैंने समझा है अब इतने में कौन खरीदेगा तो इतने में करेदेगा customer कितने में खर देगा तो 119% of 100 plus X में खर देगा this will be the cost price of this one then पहले तो यह बात हमें clear हो गया कि खरीदा कितने में तो यार उसकी MRP जो रखे गई थी इना MRP रखे गई थी 160 यहां पर यह बात लिखा गया है कि 60% अब दो कास्ट प्राइज सुरह का था एकसर उसट रखा गया तो 60 वॉस सेबहाव दो कॉसट प्राइज और डिफिधतर नenden दें希望 रिडिलर गेप 15% discount, तो 15% का discount यहां पर उदे रहा है, तो 15% का discount अगर देगा, तो यानिकि 24 रुपय का discount दे रहा है, तो बेचा कितने में, यानिकि selling price, मतलब उसके उसने खरीदा कितने में, तो cost price उसका आया कितने में, 136, मतलब यह जो value थी, वो 136 के बराबर थी, यह जो value वो 136 के बराबर थी, तो मेरा equation बन गया, कि 119% of 100 plus x is equal to 136 rupees, x की value निकाल लगा, answer हो जाएगा, कि manufacturer ने कितना percent की profit किया, या कितना profit किया, वो ही पुछा गया है, और यही बात को मैं आपको इस तरीके से बता रहा था, ठीक है, आपको इस तरह समझ आया, इस तरीके से तो इस equation को solve करेंगे, अब इस equation को solve करेंगे, जितना भी value आएगा x का, वो हमारा 100 से उपर या फिर देखे क्या आता है, तो मैं इसको solve करने की गोसस करता हूँ, इसके लिए मैं एक और page ले लेता हूँ, equation को solve करने के लिए मैं एक और page ले लेता हूँ, like, यहाँ पर equation को solve, equation मेरे पास है 119 परसेंट ऑफ 119 परसेंट आफ एंडरेट प्लस एक्स इसको सॉल्फ करेंगे तो मैं कहा हूं कि 100 प्लस एक्स को ऐसे ही रख देते हैं और 136 को यहां लाके 100 वाइव 19 कर देते हैं और ठीक है इसको मुल्टिप्लाई किया तो 136 00 हो जाता है मैं डिरेक्ली लिख देता हूं 136 00 136 00 divided by 119 कितनी बार में काट हूं मैं इसको तो कह रहे हैं एक बार में आ गया तो 119 काट दिया तो 16 और 17 रह गया तो 476 आएगा तो 24 प्लस 10 34 कैरी रहे गया 34 में एक 0 लगा हूंगा यानि कि पॉइंट लगा रहा हूं और कितनी बार में कर दूं एक दो तीन तीन बार में हो जाएगा नहीं दो बार में होगा तो 14.2 मतलब मेरे पास आया 100 प्लस X is equal to 114.2 तो X की value आएगी 114.2 माइनस 100 यानि की 14.2 देखो तो option में है या नहीं है option में देखो क्या है 14.2 है 14.2 हमारे पास option A B हमारा answer हो गया तो this was the answer इसको solve किया नंबर कट नहीं रहे थी यह 117 के टिबल में या तेरे के टिबल में तो आता है सात के टिबल में आता है है ना 17 बार में लेकिन यह नहीं आ रहा था तो calculation करना पड़ा मुझे calculation करना पड़ा तो यह calculation है हमारा मदब calculation मदब division है 119 को टेबल को अब डिरेक्टली पढ़ रहा हूं मैं तो X की value 14.2 आई है तो हमारा answer हो गया 14.2% manufacturer ने profit की थी manufacturer ने कितना में बेचा था तो manufacturer 114.2 में बेचा था उसके 19% profit करके 136 में बेचा था और 136 में 15% का discount भी था तो इस तरीकी का यह सवाल था आई होप कि आपको समझ आई होगी नहीं आई है तो comment करके बताए मैं और भी इस तरीकी का सवाल आपके सामने रखोंगा next classes से तो comment करके ज़रूर बताए अब आते हम next question पर बाकी question आप try किये होंगे तो आप से बना होगा नहीं बना होगा तो मैं बनाता हूँ आपके साथ ठीक है Okay, question का words important है कि question के word को हम समझे Question के word को अगर हम समझ जाएंगे, question के sentence को अगर हम समझ जाएंगे तो हम solve कर पाएंगे कुश्विन को अराम से, ठीक है, तो यहाँ पर आता है, क्या कह रहा है कि In an exam of 100 marks, the average marks of a class of 40 student are 76, अच्छा, 40 student है, 40 student का average बता रहा है 76, तो कह रहा है कि 40 student का average है 76, तो sum कितना होगा, 76 into 40, कितना आएगा यह, 76, 76, 7, 4.280, and 24, 3040, sum आ गया यह, सही कि हम इने 76, 75, अगर 4 बर करते तो 300 आएगा, एक extra है, तो 4 extra आया, 304 आया, ठीक है, उसके बाद किता है कि, if the top 3 score of the class leaves, अगर 3 topper जो है, उसको अगर class से निकाल दिया जाए, जानिकि वो class छोड़ देते हैं, तो average falls down by 1, एक से average घट जाता है, तो मैं कहा रहा हूँ कि, एक 3 लोगो को निकाल दूँगा, मतलब कितना है, 37 लोगो को, topper को निकाल गया 3 लोगो, तो average हो जाता है, 75, तो भई, मैं इनका सम निकालना चाहूँगा, तो 75 इंटो 37, जो भी value आएगी, ठेक है, फिर आगे के sentence में कहता है, कि, if the other two topper, 3 topper को निकाला मैंने, topper 1, topper 2, topper 3, तो कहता है, if the other two topper, except the higher topper, score not more than 85, not more than 85, 85 से ज़्यादा score नहीं किया है, तो then what is the minimum score, the topper can score, सबसे ज़्यादा या minimum क्या score कर पाएगा ये, वो score बतानी है, वो score बतानी है, तो मैं कहता हूँ कि, इसका भी sum निकाली ले रहे है, 37 and 75 का multiplication करनी है, 37 and, 37 five times, that is 150 and 185, 185 में 18 carry, that is 210, 49, 259, 269, 269 plus 8, 277, 269 plus 8, yes 277, अच्छा difference कितना आया, difference कितना आएगा, difference देखेंगे तो, difference आजाएगा यार, 25 add करेंगा, 28 हो जाएगा, 225 और 40, 265 का difference आया, तो 265 किसको आया, T1, T2, T3, यानि कि तीनों topper का मिला कर, अब हमसे पूछ क्या रहा है, क्या रहा है कि, if the other two topper, except the highest topper, score not more than 85, अगर ये 85 से जादा नहीं है, तो what is the minimum score of the topper, इसका minimum score क्या हो सकता है, option दिया गया है, तो मैं कह रहा हूँ, 85 से जादा नहीं है, तो मैं इसका 85, 85, दोनों का 85, 85 मान लेता हूँ, दो topper का, अगर मैं 85, 85 मान लेता हूँ, 85 और 85, तो भाई, इसका कितना रहा होगा, ये बताइए, और तीनों मिला के कितना होगा, 265, 265, 85, 85 मतलब हो गया, 160 प्लस 10, 170, तो 265 में 170 सब्स्टाइट कर दीजे, तो 30 और 65, यानि कि 95, तो उसका score हो जाएगा 95, 95, एंसर हो जाएगा 95, आप्शिन सी हमारा एंसर हो जाएगा, ये तरीक, ये था, मतलब कुश्चन को समझना था, कुश्चन में सेंटेंस को समझना था, इंपोर्टेंट क्या था, कि स्टेटमेंट को समझना है, वरना तो यह question तो average के उपर है average के उपर है बस हमें समझना क्या है sentence क्या कह रहा है क्या दिया गया है क्या पूछ रहा है English समझना है बार बार यह कहता हूँ मैं हर class में यह कहता हूँ कि आपको question के statement को समझना पड़ेगा you have to develop your understanding अगर आप वह नहीं करेंगे तो फिर आपको question छोड़ना पड़ जाएगा क्योंकि आप समझनी पाएंगे क्या दिया गया है क्या पूछा क्या है पिछले सवाल में भी ऐसा था इस सवाल में भी ऐसा था अब हम next question पर आते है next question पर आगे ठीक है नहीं तो हम बना लेंगे कोई दिक्कत नहीं है हाना बना लेंगे ओके चलो प्चा कह रहा है question को देखो क्या रहा है क्या रहा है कि parallel piped है what is the total surface area of the rectangle parallel piped total surface area पूछ रहा है total surface area क्या होगी rectangular parallel piped having volume of 408 cubic centimeter right 408 cubic centimeter and a base area of 24 square centimeter base area भी दिया हुए the length of the cuboid is 1 by 6 1 6th the base area okay okay तो diagram बनाता हूँ मैं पहले cuboid है मतलब parallel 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 piped तो diagram बनाता हूँ diagram कैसा हो सकता है अच्छा यह white color नहीं होगा बार बार white करना पड़ेगा क्या इसको अच्छा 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 टीक है अच्छा टीक है मैं इस diagram को और बना रहा हूँ कि लाइक लाइन ड्रॉब करनी है लाइन ड्रॉब कर रहे हैं यहां से यहां तक लेते हैं इसको भी white color में convert कर लो कि फिर यहां से यहां तक लेते हैं अरे वाई एक और कॉपी करूं कि अंडू तो एक प्रेलूप पाइप्ड है अच्छ इसको फ्री हेंड बनाते हैं इस तरीके से हैं प्री में बनाते हैं इतना चुंडे हैं यह एस तरीके से हैं पैडलोव हैं इस थरक्ट्ट में हैं तो तो है कि एसकी symbolion जो कैसे निकालते हैं आपके। ऊसे यह घ्लाइन दिखायद और हम निकालें गया तो फॉल्व में लिखेंगे ऐन इंटु बीग इन्टु फॉॉङ्ट तो volume is given, volume is given that is 408, और क्या दिया हो है, and the base area, base area मतलब, base area मतलब ये वाला area, base area मतलब ये वाला area, थेक है, base area, this is the base area, base area कहो, चाहे top area कह सकते हो, उपर वाला area, थेक है, base area कह रहा है, मतलब ये वाला area, थेक है, तो अगर मैं बोलू, तो base area is 24, तो base area कह रहा है कि ये है 24 square centimeter, यानि कि ये नीचे वाला area कैसे निकाला गया होगा, L into B करके, यानि कि L into B is equal to 24 given है, तो L into B 24 given है, तो H की value निकाल सकते हैं क्या, मतलब H की value निकल सकता है, तो 24 से इसको divide कर दीजिए, तो H की value कितनी आजाएं कि 24 से 1 time, 168, that is 7 times, H की value आगई 17, और क्या बताया, the length of the cuboid is 1 by 6, the base area, base area मतलब 24 है, और उसका 1 by 6 अगर करते हैं, तो length of the cuboid becomes 4, और 4 में क्या multiply करोगे जो 24 आजाएगा, तो कह रहे हैं कि 4 में 6 multiply करते हैं तो 24 आजाएगा, तो base हो गया, मतलब breath हो गया 6, तो LBH की value पता चल गई, हमें पोच रहा है, what is the total surface area of the rectangle, मतलब that parallel pipe, parallel pipe की total surface area बतानी है, मतलब सारे sides का area निकालो और add कर दो, सारे sides का area निकालते हैं, तो मैं कह रहा हूं कि नीचे का और उपर का area तो पता ही है, यह 24 है, this is 24, this is 24, तो this is 24, तो 24, 24 कितना हो जाएगा, 24, 24 हो गया, top और base का हो गया, 48, top और base का हो गया, 48, right, 48, अच्छा, यह, यह side का कितना होगा, तो मैं कहे रहा है, यह 6 है, यह 17 है, तो 17 and 6 times, 17 to 6 times, L into, B into H करें, 102, 17 and 2, 17, 6 है, 102 यह, 102 यह, 102 यह, तो 204 हो गया, यह, ठीक है, और फिर देखो, निकालने का तरीका, मैं निकालके answer तक पहुचना है मुझे, तो मैं बस answer तक पहुच रहा हूं, और front और back की बात करें, तो front की बात करें, तो यह 4 है, this is 4, and this is 17, 17, 17, 4 the 68, 68 को 2 times करते हैं, तो 120 फ्लस 16, 136, तो total यह हो गया, कितना हो जागा देखो, 10 और 8, 8, carry 18, 338 is the total surface area, option में है, 388, 388 option C हमारा answer हो जाता है, तो this is your answer, मतलब, mensuration के उपर base drugger question आया, तो ऐसे हम कर सकते हैं, right, mensuration में क्या है ना, कि आपको formula थोड़ा याद रहना चाहिए, कोई भी formula हो, जैसे कौन हो है, या फिर cylinder है, या जो भी है, square है, तो आपको वो formula याद होना चाहिए, और आप कर लेंगे, ठीक है, तो यह हो गया हमारा question number 3, next question में आते है, next question में आते है, राशेट बॉरॉड, किस पर है ये, simple compound के है, simple सा ये भी हो सकता है, आप पढ़ेंगे और solve करेंगे, concept बस clear होना चाहिए, बार बार ये कह रहा हूँ, कि concept clear होना चाहिए, concept अगर clear नहीं होगा, तो नहीं कर पाएंगे हम, time रख जाएगा हम, तो कह रहे हैं कि राशेट बॉरॉड रूपीज 15,000, 15,000, at the rate of 10% per annum, 10% per annum, compounded interest, compounded interest के basis पे, compounded annually, he paid a certain amount at the end of the first year, यहाँ पे first year होना चाहिए, first year, ठीक है, then he paid rupees 12,100, at the end of the second year, second year के end में, कितना दिया, 12,100 रुपए, to complete the discharge the loan, पुरा लोन को खतम करने के लिए, उसने 12,100 रुपए, second year के end में दिया, तो what amount did he repeat at the end of first year, first year के end में कितना पैसा उसने दिया था, आपको यह बताना है, तो हम क्या रहेंगे principle कितना था, principle की value थी 15,000, principle की value थी 15,000, 15,000 पे पहले rate of interest कितना लगने वाला था, तो कहते हैं किसा 10% लगने वाला था, 10%, तो 15,000 के 10% होता है, फंदरा सु रुपए, यानि कि first year पे, first year में, total amount कितना हुआ था, total amount, यह क्या हो रहा है, glitch, total हो रहा है, 16,500, 16,500, 16,500, उसको first year में amount बन गया, अब यहाँ पे क्या होता है, कि वो कुछ पैसा return दे देता है, मतलब कुछ पैसा pay कर देता है, यहाँ पे कुछ पैसा वो pay करता है, और वो कितना pay करता है नहीं बता, तो कुछ पैसा pay कर दिया, ठेक है, pay करने के बाद जो value बची, जो value यहाँ पर बच गई let's say हम कहते हैं यहाँ पर जो भी value बची तो वो थी 100% जो value बची वो थी 100% फिर क्या होगा second year का second year का उस पर interest लगाएगा मतलब 10% का interest लगाएगा तो 10% ही होगा तो यह जो value होगी 110% होगी और second year में वो value पे करेगा तो हम कहरें कि कितना पे कर रहा है भाई second year में मतलब 110% की value है यह तो क्या हम 100% की value निगाल सकते हैं बिल्कुल निगाल सकते हैं हम 11 से काट दें अच्छा percentage को calculation करना है ना सिर्फ calculation की बात आ जाती है percentage को जब हटाओगे तो दो 0 कट गई 11 से काटोगे तो यह 11 हो जाएगा हरा और एक 0 मतलब हमारा यह value आएगा 11,000 11,000 में 1100 की value मतलब 11,000 में 100% की value आगया 100% की value निगालना है एक परसेंट की value अगई 110 100% की value आएगी 11,000 मतलब 11,000 रुपया उसका यहां पर value balance बच रहा था तो 11,000 balance बच रहा था 16,500 था 11,000 balance बच रहा था तो कितना पैसा दिया था वो first year में कितना पे किया था उसने first year में तो हम केज़े 16,500 500-11,000 यानि कि 5,500 रुपया उसने पे किया था 5,500 रुपया तो हमारा answer यहीं है कि उसने first year में कितना पे किया था तो 5,500 option भी हमारा answer हो जाता है simple सा मतलब तरीके से बताया मनें इसको fast करना है आपको fast करना है ठीक है तो नेक्ट को करते हैं देखिए किस बारे में है किस बारे में दिया गया है कह रहा है कि there are three athlete ABC at the same point A starts running from a point at a speed of 40 meter per minute 40 meter per minute के हिसाब से दोड़ना सुरू करता है ठीक है चलो एक point start कर लेता है यहाँ पर एक point है यहाँ पर A की speed दी गई है देखो फिर हो रहा है एक की speed दी गई है 40 meter per minute दखो हुआ फट गया then B की speed दी गई है कितनी आगे पड़ते है कि after five minutes B starts running after A with a speed of 50 पांच मिनट के बाद B start करता है B start करता है तो B की speed होती है 50 meter per minute यहाँ बदल आगया ठीक है उसके बाद कह रहा है कि simultaneously मतब उसके साथ ही C भी start करता है C की speed होती है 60 meter per minute कहा गया 6 यहाँ आगया देख पॉइंट 60 meter per minute एक track पर तीनों चलना start करता है तो what is the distance कह रहा है कि after C at 60 what distance has C covered in meter when he catches A C जब A को catch करेगा तो कितना distance चलना पड़ेगा C को और मैं को बताओ कि A कितना देर पहले चलना शुरू किया था पर minute में 40 meter एक minute में 40 meter तो पाच minute में कितना तो पाच minute में 200 meter चल लेगा वो ठीक है और इसी direction में देखो B की तो कोई बात ही नहीं है फिर तो B की कोई बात नहीं है हमें पूछ रहा है कि C कितने distance पे A को पकड़ेगा At what distance has C covered when he catches B तो simple सा है same direction वाला relative speed वाला formula इस पे apply कर दीजे same direction relative speed हमें पता है कि same direction में जब होता है तो 21 speed 40 थी 21 speed 60 है इसकी speed 40 है इसकी speed 60 है तो यह जादा है जादा है तभी यह catch कर पाएगा अगर इसकी speed कम होती 40 से तो कभी catch नहीं कर पाता कभी उसको पकड़ नहीं पाता तो यह 60 जादा है तभी catch कर पाएगा तो जो जो उसको पकड़ेगा जो उसको catch करेगा या फिर आगे race में उसको उसके साथ overtake करेगा तो कौन relative speed क्या होगी तो मैं कहता हूँ कि distance जो speed दी गई है आपस में subtract होगी same direction में this speed यह concept की बाते हैं कि same direction में क्या होता है speed में subtraction होती है तो हम कह रहें 60 माइनस 40 तो relative speed हो जाएगी 20 और देखो यहाँ से देखो तो A पहुत चुका है 200 में 200 में A पहुत चुका है अब यहाँ से C सुरू करेगा C जब यहाँ से सुरू करेगा तो C को 200 मेंटर का gap खतम करना है तो 200 मेंटर का gap कब खतम कर पाएगा तो relative speed जो उसकी होगी यानि कि 20 20 जो मीटर 20 मीटर पर मिनट है इतने देर में यानि कि 10 मिनट में 10 मिनट में C 200 में का gap को cover कर लेगा जानि कि A और C एक साथ हो जाएगे 10 मिनट में 10 मिनट में तो पताओ कि 10 मिनट में C को कितना चलना पड़ेगा तो मैं कहता हूं 60 मीटर पर मिनट था तो 10 मिनट में कितना च 600 meter, answer is 600 meter, answer is 600, option D, समझ में आया कि क्या हुआ, same direction में चल रहे है, same direction में चल रहे है, हाना, तो ये 200 meter आगे है, और ये इधर अभी start कर रहे है, तो 200 meter का gap जब खतम हो जाएगा, तब वो दोनों साथ हो जाएगे, 200 meter का gap अगर खतम हो जाएगा, तो साथ हो जाएगे, तो 200 meter जो gap है, वो कब खतम होगा, इसकी speed जादा है, तो कितना जादा है, तो 20 जादा है, तो 20 सही हमने देखा, कि 200 meter को cover करने में 20 के speed से 10 minute लगता है, जाने कि 10 minute तक वो 60 के speed से जब चलेगा, तो जाके वो A को catch कर लेगा, तो 10 minute में ये कितना distance जानेगा, 600 meter, यही एक सवाल था, जिस पर आपको अराम से, ये diagram अगरा कुछ बनाने की ज़रुवत नहीं थी, मैं संधाने के लिए आपको बना रहा हूँ, और इस तरह के सवाल अगरा आपको कुछिन को, आपको अगर exam में दिखता है, तो आप ऐसे ही कर लेंगे, कर लेना चाहिए, क्योंकि हम बहुत practice अच्छे से कर रहे हैं, next सवाल पर मैं आ गया, next question पर आ गया, next question को देखेंगे और solve करेंगे, बताए कि the early wages of a machine have increased by 25%, गंडे की जो salary थी, उसको increase कर दिया गया, कितने से, 25% से, मतलब 25% मतलब कितना होता है, 1 by 4, तो हम कहते हैं कि पहले उसकी 4 थी, और 25% बढ़ा दिया गया, यानि 4 का 25% होता है, 1, तो आप उसकी salary 5 कर दी गया, 4 से 5 कर दी गया, ठीक है, since the increase the number of hours he work daily, daily has reduced by 16%, मतलब क्या है यहाँ पर, since the increase, जब से यह salary बढ़ाया गया ना, 4 रूपे से 5 रूपे कर दिया गया, तब से उसने क्या किया, कि number of hours he works daily has reduced, number of work जो daily वो काम करता था, उसने reduce कर दिया, कितने से, 16% से, तो 16% का भी हम fraction value देखते हैं, तो आता कितना 16 by 100, यानि कि 4 by 25, तो इसने reduce कर दिया, reduce कर दिया कहने का मतलब है, कि पहले वो 25 hours काम करता था, अब 25 का 16% reduce कर दिया, मतब 21 hours काम कर रहा है, ठीक है, तो पूछ क्या रहा है भाई सवाल, ये हो गया, ये हो गया उसकी wages, और ये हो गया उसका working hour, तो पूछ रहा है कि, if he was earning 120 rupees per day before the increase, how much in rupees he is earning now, तो पहले वो 120 rupees काम करता था, 120 rupees daily उसको मिलता था, तो मैं कहता हो कि पहले का unit देखो, तो 4 rupees करके 25 time अगर ये करें, तो value हो जाती है, 4 into 25, 100 unit, और 100 unit मतलब 120 rupees उसको पहले मिलता था, अब कितना होता है, तो 105 unit, तो भई कितना मिलेगा उसको अब, तो 100 unit का मतलब 120 rupees है, तो भई 105 unit का मतलब कितना होगा, 105 unit का मतलब कितना होगा, ठीक है न, हाँ, तो हम कहारें कि 105 unit का मतलब हो जाएगा, 120 by 100 into 105, 105, तो यह हो गया 6, यह हो गया 5, यह हो गया 21, 6 times, 21, 6 times is 126, तो 126 रुपया अब उसको मिलेगा, option C हमारा answer, fraction में ही हमने convert किया और कर दिया, कोई और तरीका क्या यूज करूँ मैं इसमें, आप गहेंगे 100 hours, 100 rupees, तो उस तरीके से क्यों करूँ मैं, मैं को percentage में बताया गया न, तो percentage में बताया गया, तो value तो already निकल जा रहा है, 4 rupees पहले था, तो 5 rupees हो गया, पहले 4 rupees जब मिलता था, तो 25 rupees काम करता था, तो 25ਲ रूपया मिलती थी, अब 5 rupees जब हो गया तो 21后 काम कर रहा है, तो 105 यूडिट मिलेगा तो 105 यूडिट मतलब पहले जो काम करता था उसका 120 रुपया मिलता था अब इतना काम कर रहा है तो कितना पैसा मिलेगा तो 126 रुपया मिलेगा यही था इस सबाल में नेक्स्ट कोश्चन पर आगता है देखो प्रोवाइबिलेटी बड़ा असान सा सवाल है यह भी प्रड़नी पढ़े हो नहीं पढ़े हो प्रड़नी तो आप स्कूल में भी पढ़े हो ना जैसे कि एक कोईन को उच्छालूँगा तो बताओ कि कोईन का प्रड़नी क्या होगा यह कोईन को उच्छालने पर एक सायरी आदा गई कहता है कि तू अजमा कर देख मुझे कोईन को जब उच्छालते हैं तो उस पर एक सायरी आदा गई तो मैं आपको सुना रहा हूं तू अजमा कर देख मुझे मैं दोनों तरफ एक जैसा हूं मैं इधर भी जैसा हूं उध आप जो सोच रहे हूं वहां पिभी राइट लायल रहना है तो कह रहा है कि देरार थ्री गर्ल्स सौरी थ्री ग्रीन थ्री ग्रीन थ्री ग्रीन फॉर औरेंज फाइफ वाइट है यह यह वीडियो बहुत सारे लुग देखेंगे अब सर क्या क्या बोल रहे हैं okay there are three green balls four orange balls five white balls bulb है bulb है in a bag if a bulb is picked up randomly अगर एक bulb निकाला जाए तो what is the probability that having either a green और और कह रहा है और a white and और दो situation मैं ने पढ़ाया था आपको classes में कि एक situation होता है and और एक situation होता है or तो and में multiply करते है और में addition करते है तो और कह रहा है कि और a white ball ठीक है तो ठीक है पहले बारी में क्या निकालना है green तो green है कितने तो green है 3 और total number of ball कितना है तो 3 plus 4 7 7 plus 5 is 12 तो green आने की probability यह होगी probability probability का formula क्या कहता है probability is equal to number of what number of desired event desired event divided by total event total event तो वही कर रहा हूं number of desired तो पहले green आने की probability कर रहा हूं तो यह probability बस इसको solve करना था this is 3 plus 5 is 8 8 by 12 मतलब कितना हो गया भाई 2 by 3 4 के डेबल से काड़ दो तो answer हो गया 2 by 3 answer हो गया option B बस इसी में आपको एक number मिल गई concept clear होना चाहिए बार बार कहता हूं कि concept clear होना चाहिए right right next question आपके सामने है question को पढ़ो question को देखकर घवरा मत जाओगी यार question इतना लंबा चोड़ा है देखके घवरा जाते है नहीं question को पढ़ो बार पर कहता हूं कि पढ़ने की आदत बनाओ पढ़ने की आदत बनाओ क्या पता आप इसको कर पाएं हां आप यह question solve होने के लिए बनाओ है आपके सामने कुछ नहीं है 3-4 लाइन में है तो क्या हो या question solve होने के लिए बनाओ है किसके ऊपर है देखो तो कह रहा कि अचानक क्या ABC सौट में पढ़ो ABC इन्वेस्टेट रुपीस 11,000 12,000 17,000 पार्टनर्शिप के ऊपर है पार्टनर्शिप फॉर एए अच्छा तो ABC का इन पार्टनर्शिप फॉर एयर आफ्टर एयर आफ्टर एयर देगा एक साल के बाद एक लाग की प्रॉफिट होती है इस अच्छा प्रॉफिट कितना हो रहा भाई प्रॉफिट हो रहा है एक लाग लिखने की जरूवत नहीं है यह 10,000 लिखा है एक लाग ठीक है तो मैं को बताना है कि C को A से कितने जाता मिलेगा तो मैं कहता हूँ कि C का 17 है और A का 11 है तो डिफरेंस कितना है छे यूनिट का तो मैं कहता हूँ 6 यूनिट सम अब दस रेशियो कर दो एक साल की बात कर रहा 11 प्लस 12 23 23 प्लस 7 is 30 प्लस 1 10 is 40 40 से कर दो 40 से एक जिरो कार देता हूँ 4 से मैंने इसको 25 कर दिया हंडिड को 25 के साथ 2 0 है और 6 है तो 25 के साथ 6 को मुटिप्लाइग करेंगे तो देड़ सो आता है और 2 0 यहां का हो गया यानि कि 15,000 बस सिंपल से सवाल था यह कि कि सी को कितना ज्याता मिलेगा चाने कि को ऐसे असोगसर कितना ज्याता मिलेगा धिट यहीं करना था हो गया कुशंद कुछिन नबर एट सॉल्ट कविंग्ट कुछिन नबर नाइन किसके उपर वेस्ट देखेंगे आप और सॉल्ट करने की कोशिस करेंगे ठीक है तो कह रहा है कि कुछिन नबर नाइन अब बोट टेक सिक्सार्ट टू कवर हंड्रेट किलोमेटर डाउंस्ट्रीम एंड 30 किलोमे अब यूब यू यूव गड़ते हैं तो हम कहा रहे हैं 100 दिवाइड डाउंस्ट्रीम की प्लसटिकलोमेटर सुट्रीम जा रहों अत billion जाने कि ऐसे रिखा ऌने सल्कार अए ऐसं ऑंत को यहां तक उसके बाद के रहा है if boat goes 75 km downstream and return back to the starting point in 8 hours then what is the speed of boat in still order and the rate of the stream in kilometer per hour respectively simple simple बस question का equation जल्दी-जल्दी solve करना है 75 km downstream जाओंगा 75 km upstream जाओंगा total time बता रहा है 8 घंटे तो दो इक्मेशन बन गया equation one and equation two अब इसको solve कर दो फट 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 दी और यू की फैले डिकालों के boat निगल जाएगा यह निकल जाएगा क्या है इसमें कुछ है नहीं सब्सक्राइब करने के लिए मतलब इसक्रीशन को सब्सक्राइब कर देते हैं तो यह आप क्या रहे है कि 100u मैं इसको आगे लिख रहा हूं 100u and 30d 30d and is equal to 6du यह होगा पहला ठीक है इसकी बात करतूं तो यह होगा 75u और 75d और यह हो जागा 8du ठीक है तो बस इस दोनों एक्विशन को सॉल्फ करो दी यू की वैली निकाल लो दी यू की वैली निकालने के वाइस बोट एंड और बोट एंड वाटर की इस पर निकाल लेंगे अच्छा क्या करूं मैं जो 75 और यह कट जाए तो मैं काम कर रहा हूं 75 को मुल्टिप्लाइब करना easy है कर देते हैं 75 और 100 ओके 5 देखो मैं क्या क सब्सक्राइब कर रहा हूं इस इक्विशन को और इस इक्विशन को बराबर करना को यह कटना है तो मैं कहता हूं इसको 75 से एक कर देता हूं और इसको 100 कर दो तो यह जोनों कट जाएगा यह माइनस वह तो 75 थ्री डाइम्स 75 का 3 बार 225 जाने कि 2250 D 75 का 6 बार तो 450 और 0 450 देखो समझो अरे यार अंडू कर 75 6 टाइम्स 3 डाइम्स में 235 ता 6 बार में कितना होगा 450 हो जाएगा 6 बार में 450 हो जाएगा और और DU रह जाएगा तो DD ऐसी कर जाएगा सिर्फ 450 U रह जाएगा यहाँ पर DD कर जाएगा देखो तो यह कितना हो जाएगा यहाँ हो जाएगा 7500 D और 800 DU तो DD कर जाएगा तो मेरे पास रगया 450 U 800 U सब्स्ट्राइट करते हैं तो कितना आएगा 350 U और इसको सब्स्ट्राइट करते हैं तो कितना आएगा भाई पाँच हजार दोसो पचास तो U की वैल्यू कितनी 35 से काट दो याने कि 5 to 5 0 डिवाड़ेट भाई 350 U की वैल्यू आजएगी 0 0 काट दिया 35 से कटी की नहीं कटी की 35 से एक बार काट दिया तो बच्चा मेरे पास 175 याने कि 5 टाइब्स U की वैल्यू 15 आगई U की वैल्यू 15 आगई U की वैल्यू कितना आया 15 आया U की वैल्यू को 15 रख दो यहाँ पर तो यह 2 डाइब्स 2 दर जाएगा तो 4 हो जाएगा 4 इदर आएगा तो 25 दी की वैल्यू 25 देखो 2 दू आया है बोट की स्पीड निकालनी है तो डाउन स्ट्रीम स्पीड 25 एंट 15 आया डाउन स्ट्रीम आया 25 आप स्ट्रीम आया 15 और बोट की की स्पीड निकालनी है तो कहता है कि डाउन स्ट्रीम प्लस अप्स्ट्रीम डिवाइड वाइड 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 तो यही हमें question में पूछा है बीस और पांच option D हमारा answer यह calculation थोड़ा करना पड़ा पस calculation कहीं कहीं तो करना पड़ेगा न यार और इसका भी कोई है मैं बता दूंगा थोड़ा सा क्लिक नहीं कर रहा है मैं बता दूंगा आपको नेक्ट किसी वीडियो में question 9 को हम फिर से discuss कर लेंगे जहां पर shortcut तरीके से हम discuss कर पाएं नेक्ट question पर आते हैं last question है आज का यह I hope कि आपको यह session मजा आया होगा कुछ जानने को जरूर मिला होगा और आपके preparation में यह value add किया होगा राइट आरे question number 10 पे कह रहा है कि A and B are two alloy which were made by mixing aluminium and silver aluminium and silver को मिला कर बनता है A और B A में है 5 is to 7 9 is to 11 जाने की A में aluminium and silver जाने की AG chemical name is AL and AG is silver का chemical name है 5 is to 7 इस तरीके से है जा फिर इसको ऐसे लिखते हैं देखो समझा रहा हूँ मैं आपको इस तरह बनाना नहीं है मैं कह रहा हूँ कि aluminium है और क्या है silver है यहाँ पर 5 is to 7 के हिजाब से है फिर दूसरा container है मेरे पास यहाँ भी aluminium है और यहाँ भी silver है ratio है 9 is to 11 कह रहा है कि 30 gram of alloy A यह A था यह B था तो इसमें से क्या रहा है 30 gram ले लेता हूं और 50 gram of B 50 gram of B इसमें से 50 gram ले लेता हूं इसको मिला दिया गया सी बना दिया गया इसको मिला दिया गया सी बना दिया गया what is the ratio of aluminium and silver in the new alloy C ratio of aluminium and silver बतानी है यहाँ पर aluminium और silver कितनी होगी कितनी होगी aluminium और silver की ratio क्या होगी यह पता नहीं है तो कर लेते हैं भाई that is 3 and 5 इसका ratio अगर दिखा जाए तो मतलब जो मिलाया गया है 3 पाट यहां से 5 पाट यहां से लिया गया है 30 gram and 50 gram equation भी लिख सकते हो आप equation लिखकर या फिर आप allegation mixture के throw भी बना सकते हो तो मैं दोनों तरीका दिखाता हूँ पहले equation लिखते हैं हम कहरें कि aluminium की बात करते हैं aluminium है कितना 5 by total is 12 5 by 12 of 30 gram 30 gram का 5 by 12 यह है यहां पर aluminium कितना है तो यहां पर aluminium है 9 by 20 add करते है 9 by 20 of what of 50 gram यह हो गया aluminium अच्छा अब हम बात करते हैं किसकी copper copper नी silver की बात करते हैं silver है 7 by 12 7 by 12 of 30 plus यहां पर है 11 by 20 of 50 बस यह ratio बतानी है आपको यह ratio बतानी है calculation कर लो जो करना है कर लो calculation कर लेते हैं हम हम कहरें कि 6 के table में 5 times 6 के table में 2 times 2 आए गया तो 2 यहां भी है 2 यहां भी है तो this is 25 plus 5 25 plus 45 यह हो गया 25 यह हो गया कितना 45 25 45 कितना हो गया 70 by 2 70 by 2 divided by this is also 6 के table में 5 times 6 के table में 2 times 00 कट 35 and 55 that is 60 plus 30 is 90 by 2 22 कट गया 00 कट गया 7 is to 9 हमारा answer हो गया है क्या option A हमारा answer हो गया जहां पर हम क्या करेंगे कि इसको कि अलिविशन मिक्चर बनाएं मतलब मैं कहा रहा हूं कि एल्मुनियम को लेकर सॉल्फ करते हैं एल्मुनियम में 5 by 12 एल्मुनियम है 9 by 20 इसको जब मिलाएंगे तो रेशियो जो है वो 3 is to 5 के हिसाब से इन दोनों रेशियों में देखो कौन सी रेशियो बड़ी है तो 25 जा 100 79 जा 153 तो यह बड़ी है तो इसके साथ यहां पर मैं लिख लेता हूं यहां पर मैं लिख लेता हूं एक्स यह बड़ी हो जा रही है तो कहरें को 9 by 20 minus x equation जो बनेगी हमारी बनेगी 9 by 20 minus x divided by x minus calculation थोड़ा करना पड़ जाएगा यहां भी तो रेशियो बनेगी 3 by 5 । आई खता है जोब्ही वैलीव आएगी एक्स की वैलीव मेरा आएगा पता क्या एक्सिव हैएगी आएगी सेवन बाइ 16 इसको चौनेगे बाद़ तो इसको आप ट्राइ जब्केंदके बना कि आए इगी नहीं आई तो यह था आपका हॉमवर्क जो हमने करवाया ठीक है दस question आपको कैसा लगा यह बताईएगा question समझ आई नहीं आई question का label समझ आया यह समझे समझना है और इस तरह से मैं daily करने की कोसिस करूंगा ठीक है और week में एक आपको इस वीडियो ना आए जिस दिन आपको साथ हम वह लेकिन मिलेगी आपको वीडियो फाइल जनुर मिलेगी आपको ट्राई करता है वीडियो स्विशन में हो सकते है एक दिन गैप हो जाए तो देखेंगे किस दिन होगा वैसे आपको एक बात और बताना चाहता हूं कि जो वीडियो होगी वह आपको डेलिस रात को आट बिजे आपको बिल जाया करेगा आप चैनल को सास्कुराइब कर लिजे साउा आउन कर लिजे ताकि आपको जब वीडियो रिलीज हो तो आपको डिरेक्टली नोटिफिकेशन मिल जाए तो I hope कि आपको यह सेशन अच्छा लगा हो थैंक यू फो गिविंग डाइ फिर मिलते हम लोग नेश्क लास में तब तक के लिए ख्यार रखे धन्यवाद थैंक यू